प्रधान मंत्री ने देश को बड़ी सौगा दी प्रधान मंत्री नरींदर मूदी ने आज गुरुग्राम से देश के सूलर रज्जो को कुल 114 सड़क परियूजनाओं की सौगा दी इक लाग करोड से अधिक की लागत की 114 परियूजना जौनता को समर्पित की गई इससे पहले पीम ने रोट्शो निकाला और द्वारका एक्सप्रेसवे का निरीक्शन किया उनके साथ केंद्री मंत्री नितिन गटकरी और हर्याना के सिय मनुहालाल समेत अन्यनेता पीयमुधी ने गढूरका एक्सप्रेसवे के 19 किलोमिटर लंबे हर्याना सेक्षन को राष्ट्र के लिए समर्पित किया इससे द्वारका एक्सप्रेसवे से दिल्ली और गूर्वान के बीच में चो यातायात है उसको बहतर बनाने और भीरभाड को गम कर्ड़े में मुद पहले आपको इस एक्सप्रेस्वे की खासित बता देते हैं क्या कुछ इसकी खासियत है 9000 करोड की लागत से यह से बनाया जा रहा है देश का पहला आठ लेन एलिवेटेद एक्सप्रेस्वे यह है एक्सप्रेस्वे की कुल लंबाई है 39.5 किलोमेटर प्रधानमंत्री ने हर्याना के 19 किलोमेटर के हिस्से को जनदा को समर्पित किया है दिली में इसका दाइरा 10.1 किलोमेटर तक पहला रहेगा जिसका काम जून तक पूरा होने की संभावनाय है सिंगल पिलर पर बना देश का पहला यह एक्सप्रेस्वे है हर्याना में एक्सप्रेस्वे का सिंगल पिलर 34 मीटर तक चोड़ा बनाया गया है आठ लेट वाले द्वारका एक्सप्रेस्वे का हर्याना सेक्शन बनकर के तयार हो चुका है हर्यान के 19 किलोमेटर लंबे सेक्षन पर 4,100 करोड का खर्च आया है एक्सप्रेसवे, IGI और गुरुग्राम बाइपास को जोड़ने का काम करेगा दिली और गुरुग्राम की दूरी महस 25 मिनिट पर पूरी हो जाएगी एक्सप्रेसवे, गुरुग्राम के सक्टर 88, 83, 84, 99, 113 को द्वारका सक्टर 21 के साथ जोड़ देगा एक्सप्रेसवे से गुरुग्राम के लाखो लोगो को बहुत बड़ा पाइदा होगा बीस से अधिक कॉलनिस सीधा एक्स्प्रेसवे से जुड़ेंगी दस से अधिक गाउं भी एक्सप्रेसवे के पास है दिली से जैपुर, हर्याणा, पंजाब और उतरप्रदेश की कनेक्टिविटी और बहतर होगी एक्सप्रेसवे ना केवल लोगों को जैम की समस्या से निजात दिलाएगा बलकि दिली से गुडगाउं की दूरी भी एक तरह से कम कर देगा पहले दिली से माले सर जाने में एक घंटा लग जाता था और अगर जाम लगा तो फिर दो घंटे का ट्रावल टाइम हो जाता था जबकि आप केवल 20 मिनिट में ही आप होच पाएंगे मतलब सबय की बचत एक्सप्रेसवे के उधगाचन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आज जहां द्वार का एक्सप्रेसवे का निर्मान हुआ है वो एक समय था एक शाम धलने के बाद लोग इधर आने से भी कतराते थे टाक्सी ड्राइवर भी मना कर देते थे कि इधर नहीं जाना है इस पूरे इलाके को असुरक्षत समझा जाता था लेकिन आज कई बड़ी कमपनिया यहां आकर के अपने प्रोजेक्ट्स लगा रही है यह इलाका NCR के सबसे तेजी से विच्चिद हो रहे है इलाकों में शामिल हो रहा है यह एक्स्प्रेस भे दिल्ली में इंदरा, गांधी, अंतरास्त्रे, हवायडे तक कनेक्टिवीटी को बहतर बनाएगा इसे NCR का इंटेग्रेशन बहतर होगा इसके अलावा भी प्रधानमंत्री मोदी ने देश को बहुत सी सौगाते थी उतरप्रदेश में लगभग 4,600 करोड रूपे की लागत से विकसित लखनव रिंग रोड के तीन पाकेज की भी घोशना की आंदर प्रदेश में लगभग 2950 करोड रुपे की लागत से विक्सत नाशनल हाईवे सोला का आनंदपूरम पेंतुहूती अनकपली खंड का उधगाटन किया है हिमाचर प्रदेश में लगभग 3400 करोड की लागत वाले NH21 के किरतपूर से नेरचोक खंड का भी उधगाटन किया गया करनाटक में 2750 करोड रुपे की लागत वाले दोबास पेट हैस कोटे सेक्शन का उधगाटन उन्हों ने किया प्रदानवंत्री मूदी ने कहा कि देश में जुस गती से विकास हो रहा है उससे कॉंग्रूस और इंडी गडवन्धन डरेवे है जब मैं विकासात्मक परियोजनाओं का उधगाटन करता हूँ तो वो उसे चुनावी रननीती कहते हैं नकारत्मक्ता को के और केवल नकारत्मक्ता ही कॉंग्रूस की असली विशेश्टा है देश में लाखों करोर रुपिये के इन विकासकारियों से सबसे जादा दिक्कत अगर किसी को है तो वो है कॉंग्रेस और उसके गमंडिया गडवन्दन उनकी नींद घराम हो गई है ते सारे विकास के काम और वह एक की बात कर रहे तो मोदी दस और कर देता है उनको समझी नहीं आ रहा है क्या इतनी तेजी से काम भी हो सकते हैं क्या प्रधानवंद्री मोदी ने कहा कि 2026 में ही इतने कम समय में अब तक 10 लाख करूर उपे की परियूजनाओं का या तो शलन्यास किया है या फिर लोकारपन क्या है मैं पूर्व से पश्चिम उत्तर से दक्षिन सभी रज्जों को करूरों नागरिकों को इतनी सारी विकास यूजनाओं के लिए बदाई देता हूँ समस्याओं को समभावनाओं में बदल देना ये मोदी की गारंटी है मोदी जुनाओं की वज़े से लाखो करोड रुप्यों के काम कर रहा है दस वर्सों में देश इतना बदल गया लेकिन कॉंग्रेस और उसके दोस्तों का चश्मा नहीं बढ़ला है इनके चश्मे का नंबर अभी भी वही है आल नेगेटिव और किवल नेगेटिविटी यही कॉंग्रेस और इंडी गडबंदन वालों का चरीत्र बन गया है वही प्रधान मिंत्री मोदी ने विपक्ष पर निशाना साते वे कहा कि ये तो वो लोग हैं जो किवल चुनावी सरकार चलाते थे इन्होंने 2006 में 1000 करूर किलोमेटर का एक्सप्रेस्वे बनाने की घुशना की लेकिन वो घुशने में घुश गए लेकिन इसको हमने 2018 में पूरा किया प्रधान मिंत्री ने कहा कि मेरा सपना है कि 2047 तक देश विक्सित होना चाहिए उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने 60 दशक में जो गड़े खोदे थे वो तेजी से भरे जा रहे हैं अगले पांच वर्ष अपनी इस निव पर बुलन इमारत बनाने का काम होने वाला है और ये मोदी की घारंटी है तो मोदी सरकार है क्ट्रिक लगाने की तयारी में है और इसके लिए लगाता है स्ट्राटेजीज बना करके बीचों पर आगे बढ़ रही है यही वज़ा है कि पिये मोदी, इस, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ यानि देश के हर कोने का दौरा कर रहे है और स्वागातों की बोचार तीजी से करते जा रहे है